हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Ehsan पर। और आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे History के 20 important question from question number 21 to question number 40। और स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको मालूम है कि क्वेश्चन नंबर 1 से क्वेश्चन नंबर 20 तक यानी कि 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हम लोगों ने कल के वीडियो में देखा था। और आज के इस वीडियो में फिर से हम लोग नेक्स्ट 20 बीस यानी कि नेक्स्ट 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखेंगे। स्टूडेंट्स, ये सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपके एग्जामिनेशन में कई दफ़ा पूछे जा चुके हैं। इसलिए स्टूडेंट्स, आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। ये वीडियो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इन सारे क्वेश्चंस को एक अलग नोटबुक में नोट भी कर लें ताकि आपकी तैयारी भी अच्छी तरह होती रहे और आप अपने परीक्षा में, अपने एग्जामिनेशन में अच्छे मार्क्स से सफल हो सकें। तो चलिए स्टूडेंट शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इस तरह की सारी यूज़फुल वीडियो आपको मिलती रहे और आप अपने एग्जामिनेशन की तैयारी अच्छी तरह कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो का पहला सवाल क्वेश्चन नंबर 21, तेनालीराम का संबंध किस राजवंश से है? तेनालीराम का संबंध किस राजवंश से है? और आपका ऑप्शंस हैं ऑप्शन अ विजयनगर, ऑप्शन ब बीजापुर, ऑप्शन सौ मुगल और ऑप्शन दो बहमनी। स्टूडेंट्स, आपको बताना है कि तेनालीराम का संबंध किस राजवंश से था। तो स्टूडेंट्स, आपका सही आंसर इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर अ, यानी कि तेनालीराम का संबंध विजयनगर राजवंश से था। चलिए अब देखते हैं question number twenty, sorry question number twenty two, Ballamacharya का जन्म कहाँ हुआ था? बल्लमाचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? यानी कि हमें ये बताना है कि उनका जन्म किस स्थान पर हुआ था, किस जगह हुआ था। और आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन अ आगरा, ऑप्शन ब बेंगलौर, ऑप्शन सौ वाराणसी और ऑप्शन ड श्रीरंगपट्टनम। तो स्टूडेंट्स, आपको बताना है कि बल्लमाचार्य का जन्म कहाँ हुआ था। तो स्टूडेंट्स, इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन सौ वाराणसी, यानी कि बल्लमाचार्य का जन्म कहाँ हुआ था स्टूडेंट्स? वाराणसी में हुआ था। तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 23, बंगाल के प्रसिद्ध संत कौन थे? बंगाल के प्रसिद्ध संत कौन थे? और आपका ऑप्शन क्या है? ऑप्शन अ चैतन्य महाप्रभु, ऑप्शन ब गुरु नानक, ऑप्शन सौ कबीर और ऑप्शन दो बाबा फरीद। और स्टूडेंट्स आपको बताना है कि इन सारे संतों में कौन से संत थे जो बंगाल के थे। तो आपका सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट्स? इसमें सही ऑप्शन आपका है ऑप्शन अ, यानी कि चैतन्य महाप्रभु। चैतन्य महाप्रभु का संबंध जो था वो बंगाल से था, इसलिए वो बंगाल के प्रसिद्ध संत कहलाते हैं। उसके बाद स्टूडेंट्स आपका क्वेश्चन नंबर 24, 24 क्या है? सुल्तानुल हिंद, सुल्तानुल हिंद किसे कहा गया? सुल्तानुल हिंद किसे कहा गया? स्टूडेंट्स ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये कई दफ़ा आपके एग्जाम फाइनल एग्जामिनेशन में आ भी चुका है। और आपके ऑप्शंस क्या क्या हैं? रुआफ़ज़ा मुइनुद्दीन चिश्ती, ऑप्शन ब में है शेख सलीम चिश्ती, ऑप्शन सौ में है निज़ामुद्दीन औलिया और ऑप्शन ड में है फरीदुद्दीन गंज शकर। तो स्टूडेंट्स आपको बताना है कि सुल्तानुल हिंद का जो खिताब मिला था, यानी कि सुल्तानुल हिंद इन चारों ऑप्शंस में किनको कहा जाता था। तो स्टूडेंट्स आपका सही ऑप्शन इनमें से कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन अ, यानी कि रुआ रुवाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, रुआफ़ज़ा मोइनुद्दीन चिश्ती को ही क्या कहा जाता था? सुल्तानुल हिंद कहा जाता था। तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 में आपका क्वेश्चन है, यात्रियों का राजकुमार, यात्रियों का राजकुमार किसे कहा गया है? और आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन अ फाहियान, ऑप्शन ब ह्वेनसोंग, ऑप्शन सौ अल बरूनी और ऑप्शन the Ibn Battuta. और स्टूडेंट्स आपको बताना है कि इन चारों ऑप्शंस में यात्रियों का राजकुमार किसे कहा गया है। और स्टूडेंट्स आपका सही ऑप्शन इसमें कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ब ह्वेन सॉन्ग। ह्वेन सॉन्ग को यात्रियों का राजकुमार भी कहा जाता है। तो स्टूडेंट्स ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ये कई दफ़ा आपके फाइनल एग्जामिनेशन में भी पूछे जा चुके हैं। तो ये सारे क्वेश्चंस को आप याद कर लें और एक अलग नोटबुक में इसे नोट भी कर लें। तो चलिए अब आगे क्वेश्चन देखते हैं। Question number 26, question number 26 में है आपका कैप्टन हॉकिंस, कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? और आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन अ अकबर, ऑप्शन ब जहांगीर, ऑप्शन सौ औरंगज़ेब और ऑप्शन the Shahjahan. Students आपको बताना है कि ये कैप्टन हॉकिंस जो थे वो किस, अ, मुगल मुगल शासक, किस मुगल बादशाह के दरबार में आए थे। तो स्टूडेंट्स आपका कौन सा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ब जहांगीर, यानी कि कैप्टन हॉकिंस किसके दरबार में आए थे? जहांगीर के दरबार में आए थे।
अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27, क्वेश्चन नंबर 27 में क्या कह रहा है? जोतदार प्रायः कहाँ रहते थे? जोतदार प्रायः कहाँ रहते थे? और आपका ऑप्शन है ऑप्शन ए गांव, ऑप्शन बी शहरों, ऑप्शन सी महानगरों और ऑप्शन डी कस्बों। तो स्टूडेंट्स आपको बताना है कि ये जोतदार जो थे वो प्रायः यानी कि आमतौर पर जनरली कहाँ रहते थे। तो स्टूडेंट्स इसमें कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए गांव में। जोतदार जो थे वो गांव में रहा करते थे। तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 28। तो 28 में स्टूडेंट्स क्या पूछ रहा है? अस्थाई बंदोबस्त में भूमि का स्वामी किसे माना गया था? यानी कि अस्थाई बंदोबस्त में भूमि का स्वामी, भूमि का मालिक किसे माना गया था? और आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए जमींदार, ऑप्शन बी राज्य, ऑप्शन सी रैयत और ऑप्शन डी दलाल। ऑप्शन, ऑप्शन डी दलाल। तो किसे माना गया था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन क्या कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट्स? आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए ज़मींदार, यानी कि अस्थाई बंदोबस्त में भूमि का स्वामी ज़मींदार को माना गया था। तो चलिए अब आगे क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 29, क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 स्टूडेंट्स है कि अवध, अवध के साथ वेलेजली ने सहायक संधि कब किया? अवध के साथ वेलेजली ने सहायक संधि कब किया? और आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर ए 1800 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी 1801 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर सी 1810 ईस्वी में और ऑप्शन नंबर डी है 1840 ईस्वी में। और स्टूडेंट्स आपको बताना है कि ये संधि कब हुई थी। अवध के साथ वेलेजली, अवध के साथ वेलेजली सहायक संधि कब हुई थी? तो स्टूडेंट्स आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 1801 ईस्वी में। ये संधि कब हुई थी, ये समझौता कब हुआ था? 1801 ईस्वी में हुआ था। तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन नंबर 30 में क्या कह रहा है? अठारह सौ सत्तावन का सिपाही विद्रोह कहाँ प्रारंभ हुआ था? तो स्टूडेंट्स ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप जान रहे हैं और आपको इसका आंसर भी ज़रूर मालूम होगा। आपके ऑप्शंस क्या-क्या हैं? Option A Bengal, option B Bihar, option, option C Meerut और ऑप्शन डी झांसी। स्टूडेंट्स आपको बताना है कि इसमें कौन सी वो जगह है जहां अठारह सौ सत्तावन का सिपाही विद्रोह प्रारंभ हुआ यानी कि शुरू हुआ था। तो स्टूडेंट्स आपका कौन सा आंसर, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यानी कि मेरठ। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मेरठ से शुरू हुआ था। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 31। क्वेश्चन नंबर इकतीस, थर्टी वन में क्या कह रहा है?
अठारह सौ सत्तावन में बिहार में विद्रोहियों का नेतृत्व किसने किया था? बिहार में इसका नेतृत्व, इस विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था, ये आपको बताना है। और आपके ऑप्शंस क्या-क्या हैं? Option A Nana Saheb, option B Nana फर, फरन, फडणवीसर, Nana Fadnavis, option C Veer Kunwar Singh और ऑप्शन डी में है लक्ष्मीबाई। स्टूडेंट्स आपको बताना है कि किसने बिहार से इस विद्रोह का और विद्रोहियों का नेतृत्व किया था, किसने किया था? तो आपका करेक्ट ऑप्शन स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा? Option number C Veer Kunwar Singh ने, यानी कि बिहार से जो इस विद्रोह का, विद्रोहियों का नेतृत्व किया गया था वो वीर कुंवर सिंह के द्वारा किया गया था। तो चलिए स्टूडेंट्स अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, बत्तीस, और इस भी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि प्लासी किस राज्य में स्थित है। ये जो प्लासी है वो किस राज्य में स्थित है? स्टूडेंट्स आपको मालूम है प्लासी का युद्ध जो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट युद्ध है, ऐतिहासिक इसका एक अलग महत्व है और हम लोग सब जानते हैं कि ये सत्रह सौ सत्तावन में लड़ा तो गया था, लेकिन यहाँ आपका क्वेश्चन पूछ रहा है कि प्लासी किस राज्य में स्थित है, प्लासी जो जगह है वो किस राज्य में स्थित है। और आपके ऑप्शंस हैं option A Bengal, option B Bihar, option C Orissa और ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। स्टूडेंट्स आपको बताना है कि ये जगह किस राज्य में स्थित है। तो आपका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए बंगाल, यानी कि प्लासी किस राज्य में है? बंगाल में है। तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस, तैंतीस और क्वेश्चन नंबर तैंतीस में स्टूडेंट्स क्या पूछ रहा है? ईस्ट इंडिया, ईस्ट इंडिया द्वारा कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की थी वो कब की थी, ये हमें बताना है। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की थी? और आपके ऑप्शंस क्या-क्या गिवन हैं? ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ पचासी, ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ पंचानवे, ऑप्शन नंबर सी सत्रह सौ तिहत्तर और ऑप्शन नंबर डी में स्टूडेंट्स है सोलह सौ तिहत्तर। और आपको बताना है कि इस न्यायालय की स्थापना ईस्ट इंडिया द्वारा कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो आपका करेक्ट ऑप्शन स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में। सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में ईस्ट इंडिया ने कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की थी। तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, यानी कि क्वेश्चन नंबर चौंतीस। क्वेश्चन नंबर चौंतीस स्टूडेंट्स है आपका, भारत की राजधानी कलकत्ता की जगह, भारत की राजधानी कलकत्ता की जगह दिल्ली कब बनाया, कब बनाया गया या कब लाया गया? दिल्ली को कब बनाया गया? कल भारत की राजधानी कलकत्ता की जगह दिल्ली को कब बनाया गया? स्टूडेंट्स यहाँ पे एक प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया है, कब लाया गया, आप इसे कब बनाया गया भी पढ़ सकते हैं। और आपके गिवन ऑप्शंस क्या क्या हैं? ऑप्शन नंबर ए 1911, ऑप्शन नंबर बी 1922, ऑप्शन नंबर सी 1811 और ऑप्शन नंबर डी में स्टूडेंट आपका है 1905। और आपको बताना है कि भारत की राजधानी जो पहले कलकत्ता हुआ करती थी, तो कलकत्ता से ये दिल्ली कब हुई, किस साल में हुई? तो स्टूडेंट्स ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी आ, कई दफ़ा लगातार आपके क्वेश्चन में और कई एग्जामिनेशन में ये पूछे जाते हैं। तो आपका करेक्ट ऑप्शन स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा? आपको याद रखना है 1911, ऑप्शन नंबर ए 1911 ईस्वी में आ, भारत की राजधानी कलकत्ता से हटाकर दिल्ली, दिल्ली बनाई गई थी। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए 1911। तो चलिए अब क्वेश्चन नंबर 35 देखते हैं। 35 क्वेश्चन नंबर 35 स्टूडेंट कह रहा है कि भारत में, भारत में जनगणना कब से प्रारंभ किया गया? जनगणना जैसा कि आपको मालूम है कि हर 10 साल में यहाँ, आ, सरकार की तरफ से जनगणना होती है। तो भारत में जो जनगणना प्रारंभ हुआ था कब से हुआ था, किस साल से हुआ था, ये हमें बताना है। और आपके ऑप्शंस क्या हैं? ऑप्शन ए 1872, ऑप्शन बी 1881, ऑप्शन सी 1891 और ऑप्शन डी में स्टूडेंट आपका है 1901। आपको बताना है कि जनगणना हमारे देश में, भारत में कब प्रारंभ हुई थी। तो स्टूडेंट्स हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए 1872, यानी कि हमारे देश में जनगणना की जो शुरुआत हुई थी वो 1872 ईस्वी में हुई थी। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 36 देखते हैं। और क्वेश्चन नंबर 36 में स्टूडेंट्स क्या बोल रहा है? बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया था? बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया था? यहाँ पर प्रिंट किए थे हो गया है, आप इसे किया था ही पढ़ें। बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया था? और आपका ऑप्शन क्या है? आपके ऑप्शन हैं option number A Dalhousie, option number B Curzon Parry, option number C Ripon और ऑप्शन नंबर डी में स्टूडेंट्स है डकरिन। और आपको बताना है कि बंगाल विभाजन किसने किया, किस वायसराय ने किया। तो आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा students? Option number B Curzon Parry, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इस क्वेश्चन नंबर 36 यानी कि 36 का। तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 37।
क्वेश्चन नंबर 37 में स्टूडेंट्स पूछ रहा है, सूरत, सूरत फूट कब पड़ा? सूरत फूट कब पड़ा? यहाँ पे क्वेश्चन पूरा प्रिंट नहीं हो पाया है, आप इसे पढ़ें, सूरत फूट कब पड़ा। और आपके ऑप्शंस स्टूडेंट्स क्या हैं? आपके स्टू-, आपके ऑप्शंस हैं option number A 1905, option number B 1907, option number C 1911 और ऑप्शन नंबर डी 1916 ईस्वी। स्टूडेंट्स आपको बताना है कि सूरत फूट कब पड़ा था। तो आपका कौन सा ऑप्शन स्टूडेंट्स करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 1907 ईस्वी में सूरत फूट पड़ा था। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 38 यानी कि 38। और स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 38 है, खिलाफत आंदोलन कब हुआ? खिलाफत आंदोलन, खिलाफत आंदोलन कब हुआ? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और स्टूडेंट्स ये सब आपको याद होने चाहिए। ये आपके एग्जामिनेशन में कई बार, कई बार पूछे जा चुके हैं और इन्हीं सब क्वेश्चंस में ही बार-बार क्वेश्चन बनाए जाते हैं, बार-बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको ये सारे क्वेश्चन को अच्छी तरह याद रख लेना है और एक अलग नोट, नोटबुक में लिख भी लेना है ताकि आपको ये क्वेश्चन आइंदा भी याद रहे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 38 क्या था, खिलाफत आंदोलन कब हुआ? और आपके ऑप्शंस क्या हैं? Option number A 1920, option number B 1930, option number C 1940 और ऑप्शन नंबर डी में स्टूडेंट्स आपका है 1950। और आपको बताना है खिलाफत आंदोलन कब हुआ था। तो स्टूडेंट्स आप याद रखें कि खिलाफत आंदोलन जो हुआ था वो 1920 ईस्वी में हुआ था और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट डेट है। अब चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनचालीस। स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर उनचालीस में क्या कह रहा है, मुस्लिम लीग ने मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र की मांग कब की? पृथक राष्ट्र मीन्स एक अलग राष्ट्र की मांग कब की थी? जैसा कि आपको मालूम है कि, अ, 1947 में हमारा देश विभाजित हुआ और इससे ही हिंदुस्तान और पाकिस्तान दो देश बनाए गए, जो कि पहले एक हिंदुस्तान था। तो मुस्लिम लीग ने जो एक अलग, एक अलग यानी कि पृथक, पृथक का मीनिंग क्या हो गया, एक अलग राष्ट्र की मांग की थी, वो कब की थी, हमें ये डेट बताना है। और स्टूडेंट्स आपके ऑप्शंस हैं option number A 1920, option number B 1940, option number C 1950 और ऑप्शन नंबर डी में स्टूडेंट्स है 1905। तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तो स्टूडेंट्स आप याद रखें कि आपका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी 1940। मुस्लिम लीग ने मुसलमानों के लिए एक अलग, एक पृथक राष्ट्र की जो मांग की थी वो 1940 ईस्वी में की थी।
तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 40, इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? और ये स्टूडेंट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई कई दफ़ा आपके एग्जामिनेशन में पूछे जा चुके हैं। और आपके ऑप्शंस क्या हैं? Option number A doctor Rajendra Prasad, option number B Jawaharlal Nehru, option number C doctor Bhimrao Ambedkar और option number D Purushottam Das Tandon. और स्टूडेंट आपको बताना है कि हमारे भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो स्टूडेंट्स आप याद रखें कि इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C Bhimrao Ambedkar. ये भीमराव अंबेडकर ही हमारे भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे और ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो स्टूडेंट्स ये थे आज के इस वीडियो के 20 इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो खासकर आपके एग्जामिनेशन के लिए ही कलेक्ट किया गया है और आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट भी है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो स्टूडेंट्स कैसा लगा आपको ये वीडियो, आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इस तरह की सारी यूज़फुल वीडियो आप तक पहुंचती रहे, पहुंचती रहे और आप अपने एग्जामिनेशन की तैयारी अच्छी तरह कर सकें। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Thank you.